नमस्कार दोस्तों, आज फिर से मैं हाजिर हूँ एक नया किस्सा लेकर, Legendary Leaders नामक पुस्तक से, जिसको लिखा है madhurzakirhallegua। इसमें 100 Desi Stories की एक श्रृंखला है। तो आज का किस्सा जो है वो एक ऐसे बहादुर वफादार योद्धा के बारे में है जिसका नाम Ibrahim Khan Gardi है। Ibrahim Khan Gardi 18वीं शताब्दी का बहुत ही जाना माना बहादुर पराक्रमी वफादार योद्धा मराठाओं का हुआ करता था। वो शुरुआत में हैदराबाद के Nizam के यहाँ काम करना शुरू करता है। उसके बाद उसने मराठाओं की फौज का कमांडर बना दिया गया। फिर बात करते हैं, वो इतना प्रतिबद्ध था, इतना वफादार था, जिसके लिए वो बहुत ही अच्छे तरीके से जाना जाता था। वह वफादार था अपने स्वामी सदाशिवराव भाऊ का। इसका प्रमाण उसने panipat की तीसरी लड़ाई में भी दिया, जो कि अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच में भी हुई थी। तो यहाँ पर एक किस्सा है Ibrahim Khan Gardi के जीवन से लेकर उनसे संबंधित है। किस्सा कुछ इस प्रकार है कि जब अहमद शाह अब्दाली और नाजिब खान को पता चला कि Ibrahim Khan Gardi एक कमांडर है, मराठाओं का प्रमुख कमांडर है और वह भी मुस्लिम है, तो उसने उन दोनों ने ये सोचा कि Ibrahim Khan Gardi को कैसे भी हम बहला फुसला कर मराठाओं से अलग कर दें और उनकी शक्ति अपने आप कमज़ोर हो जाएगी, क्योंकि इतना वफादार अगर किसी का कमांडर होगा तो उसकी शक्ति तो बढ़ ही जाती, तो इसको अलग करना तो बनता ही था। इस काम के लिए उन लोगों ने एक दूत नियुक्त किया। वो दूत जो था वह भोजन की सप्लाई करता था, आपूर्ति कर, करता था Ibrahim Khan Gardi की फौज में। तो वो वहाँ से उसको 1000 सोने के सिक्के दिए जाते हैं और Ibrahim Khan Gardi के सामने प्रस्तुत करता है वो, और उनको बोलता है एक संदेश के रूप में कि आप भी मुसलमान हो, मैं भी मुसलमान हूँ, अहमद शाह अब्दाली और नाजिब खान भी मुसलमान हैं, तो क्यों नहीं आप हम लोगों के साथ मिल जाते हैं। ये maratha तो हिंदू हैं, आप इनके साथ कैसे रह सकते हैं? क्या आपको नहीं लगता है कि आपकी जगह आपके मुस्लिम भाइयों के साथ होनी चाहिए? आप मराठाओं को छोड़कर क्यों नहीं अहमद शाह अब्दाली से मिल जाते हैं? अगर आप सहमत हैं तो निश्चिंत हो सकते हैं, आपको अच्छी तरह से पुरस्कृत किया जाएगा। कुछ इस तरीके से उस दूत ने Ibrahim Khan Gardi से बात की। तो यहाँ पर अब आप खुद ही सोचिए कि Ibrahim Khan Gardi ने कैसी प्रतिक्रिया दी होगी। क्या वह प्रतिक्रिया कुछ अलग रही होगी? क्या उसने बोला होगा जिसके लिए आज वो इतना मशहूर है, अपनी वफादारी के लिए मशहूर है? तो आइए जानते हैं Ibrahim Khan Gardi ने इस पर कैसी प्रतिक्रिया दी, उसने उस दूत को क्या तर्क दिया कि वह क्यों नहीं जा सकता है। How did Ibrahim Khan Gardi react to this? What was the reasoning he gave the messenger? तो Ibrahim Khan Gardi का उत्तर कुछ इस प्रकार था। उसने जैसे ही सुना उस दूत के मुंह से, वो तुरंत ही आग बबूला हो गया, उसके चेहरे पर गुस्सा आ गया उसके। तो उसने क्या किया, तुरंत ही उस दूत को मार देने का आदेश दे दिया। Ibrahim Khan Gardi एक वफादार बहादुर योद्धा था। वो ऐसे नहीं देखता था कि maratha हिंदू हैं, है ना, ऐसे नहीं देखता था। वो देखता था कि जो maratha हैं वो हमारे शासक हैं, वो हिंदुस्तान के शासक हैं और हमें उनके प्रति वफादार रहना है। और उसके लिए अहमद शाह अब्दाली, जो कि भारत को सिर्फ और सिर्फ लूटने के उद्देश्य से आए हुए थे, वो एक दुश्मन के रूप में लगते थे और उसका सिर्फ एक ही मकसद हुआ करता था कि जो भी भारत का दुश्मन है, जो यहाँ के शासक का दुश्मन है, वो हमारा दुश्मन है, हमें उसको मार के फेंक देना चाहिए। उसने क्या किया, फिर उसके बाद उसने उस दूत से इस बात को एक्सप्लेन करने के लिए बोला, इसको बताने के लिए बोला कि कैसे एक हिंदुस्तानी मुस्लिम एक विदेशी मुस्लिम के साथ हाथ मिला सकता है, जो कि सिर्फ और सिर्फ दिल्ली में आकर हिंदुस्तान के मुस्लिमों को बर्बादी करेगा, लूटेगा, उन्हें मारेगा और यहाँ से चला जाएगा। उसे यह सुनकर बहुत बड़ा झटका लगा कि ये जो दूत है वो सिर्फ मराठाओं के हिंदू होने से ही उनके विरुद्ध में है, जबकि उसको यह नहीं पता है कि Ibrahim Khan Gardi को उन्होंने लोगों की, उनके देश की सुरक्षा करने के लिए रखा हुआ है। तो उसने यहाँ पर आकर यह डिक्लेयर किया कि उस मैसेंजर को, उस दूत को मार देना चाहिए, क्योंकि यह एक दीमक की तरह है, यह देश को खा जाएगा। तो दोस्तों, इस तरीके से हम Ibrahim Khan Gardi से यह सीखते हैं कि हमें अपने देश के लिए, अपने शासक के लिए किस तरीके से वफादार होना था।
अगर आपको यह स्टोरी, यह किस्सा अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को, हमारे audiobook को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।